Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, सबसे पहले आप सभी को होली की हार्दिक शुभकामनाएँ। नीट 23 के registration स्टार्ट हो चुके हैं। आपको इसका registration कैसे करना है इस वीडियो में चर्चा करेंगे। इसके बाद में नेक्स्ट के वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप कौन से कॉलम में क्या फिल करना है इसके बारे में बता दूँगा। तो सबसे पहले इस वीडियो में हम देख लेते हैं कि इंपॉर्टेंट डेट्स क्या हैं, क्या कंडीशन है इसकी, किस प्रकार से हमने इंफॉर्मेशन बुलेटिन डाउनलोड करना है, कैसे registration करना है, तो इस वीडियो में चर्चा करते हैं। तो सबसे पहले नीट की जो वेबसाइट है NEET dot N T A dot nic dot in, तो इस पर विजिट करेंगे हम। तो विजिट करने में होम में हमें इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिलेगा। इसमें पब्लिक नोटिस दिया गया है, न्यूज एंड इवेंट्स दिए गए हैं। पब्लिक नोटिस में एक नोटिफिकेशन दिया गया है इसके बारे में कि कौन सी डेट को क्या इवेंट है। तो सबसे पहले हम एक बार ये नोटिफिकेशन देख लेते हैं। तो ऑनलाइन registration फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं सिक्स मार्च ट्वेंटी थ्री से और लास्ट डेट सिक्स अप्रैल ट्वेंटी थ्री रात नौ बजे तक रखी गई है, सॉरी ग्यारह बज के पचास मिनट तक रखी गई है इसमें। इसके बाद में करेक्शन, ऑनलाइन फॉर्म में जो मिस्टेक हो जाती है उसके लिए करेक्शन की डेट क्या रहेगी ये बाद में इन्फॉर्म किया जाएगा इसमें। इसके बाद में जो fees है जनरल ईडब्ल्यूएस ओबीसी के लिए वन, सॉरी जनरल के लिए वन थाउजेंड सेवन हंड्रेड है, जनरल ईडब्ल्यूएस ओबीसी के लिए वन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड है, S C S T P W D और थर्ड जेंडर के लिए वन थाउजेंड रुपीज fees रखी गई है। जो आउटसाइड सेंटर हैं, इंडिया से बाहर जो सेंटर है, नाइन थाउजेंड फाइव हंड्रेड fees रखी गई है। इसके बाद में एग्जामिनेशन सिटी का जो अनाउंसमेंट होगा वो बाद में बताया जाएगा आपको। एडमिट कार्ड डाउनलोड की डेट भी बाद में बताई जाएगी। एग्जाम डेट सेवन्थ मई ट्वेंटी थ्री संडे को है। ड्यूरेशन वही पिछले साल वाला 200 मिनट्स है, थ्री आवर्स ट्वेंटी मिनट्स रखा गया है। जो टाइमिंग है वही प्रीवियस ईयर की तरह दो बज के दो बज के, दो बजे से लेकर के पाँच बज के बीस मिनट तक रखा गया है। इसके बाद में एडमिट कार्ड में आपका सेंटर की डिटेल आएगी, वो बाद में अनाउंस किया जाएगा कब इसका रिजल्ट आएगा और counseling कब स्टार्ट होगी ये भी आपको बाद में इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। इसमें ओबीसी के लिए लिखा है कि जो कैंडिडेट्स ओबीसी से फॉर्म फिल कर, करना चाहते हैं तो सेंट्रल लिस्ट में उनका नाम होना चाहिए, ओबीसी सेंट्रल लिस्ट में उनका नाम होना चाहिए। तो N C B C dot nic dot in की वेबसाइट पर आप अगर सेंट्रल लिस्ट में ओबीसी में नाम है तो वो ओबीसी फिल करें, अदरवाइज इसके लिए जनरल फिल करें। मैं आपको यहाँ बता देता हूँ कि स्टेट की कंडीशन अलग होती है। अगर आप स्टेट में अप्लाई करना चाहते हैं तो ओबीसी और ईडब्ल्यूएस स्टेट के लिए अलग होते हैं, तो वो आप कर सकते हैं इसमें। अगर सेंट्रल लिस्ट में आप ओबीसी में नहीं आते हैं तो यहाँ आपको जनरल ही फिल करना है।
इसके बाद में जो application form होगा वो ऑनलाइन ही होगा, हम सब जानते हैं इसके बारे में। एक कैंडिडेट को एक ही application form सबमिट करना है। दूसरी बात यहाँ ध्यान रखने वाली बात यह है कि जो आपने मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी देना है, वो यहाँ वही ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर देना है जो आपको आगे, जो आपका आगे फंक्शनल रहेगा, आगे फंक्शनिंग में रहेगा, वही देना है यहाँ, क्योंकि counseling के समय में आपको यही मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी की ज़रूरत होगी, इसी पर ओटीपी आएगा। तो आपने ऐसा मोबाइल नंबर देना है और ऐसा ईमेल आईडी देना है जो आपका बाद में काम आए। ऐसा नहीं कि आज जो मोबाइल नंबर दे दिया वो मोबाइल नंबर बाद में काम ही नहीं कर रहा है तो आप counseling नहीं कर पा पाएंगे। counseling के टाइम में इस मोबाइल नंबर पर ओटीपी आता है, तो ये आपको ध्यान में रखने वाली बात है कि मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी आपने वही देना है जो आगे फंक्शनल रहेगी। अब जो एड्रेस के बारे में है, परमानेंट एड्रेस और प्रेजेंट एड्रेस किसी का अलग-अलग होता है, तो एड्रेस प्रूफ में जो डॉक्यूमेंट सबमिट करना है उनको दोनों को अगर परमानेंट में अलग है और प्रेजेंट में अलग है तो उन डॉक्यूमेंट्स को आप मर्ज करके लगा सकते हैं, जैसे आधार कार्ड हो गया, वोटर आईडी कार्ड हो गया, इस प्रकार के एड्रेस प्रूफ के लिए। ये मैं आपको डिटेल ऑनलाइन फॉर्म फिल करते समय समझा दूंगा ये सारी। तो इस प्रकार से आप ये ऑनलाइन फॉर्म फिल करेंगे तो ये कंडीशन रहेंगी, ये इंपॉर्टेंट डेट से। अब मैं आपको बता दूं कि अगर आपने इंफॉर्मेशन बुलेटिन डाउनलोड करना है, उसमें सारी कंडीशन देखनी है, तो इसी की वेबसाइट पर आपको यहाँ पर इंफॉर्मेशन सेक्शन में जाना है। जो होम अबाउट अस के बाद में इंफॉर्मेशन लिखा है, इसमें आप डाउनलोड इंफॉर्मेशन बुलेटिन पर क्लिक करेंगे। इंफॉर्मेशन बुलेटिन पर क्लिक करने के बाद में डाउनलोड का ऑप्शन आएगा। व्यू पर क्लिक करने के बाद इंफॉर्मेशन बुलेटिन डाउनलोड करके आप इसकी सारी कंडीशनें देख सकते हैं। अब इसको अप्लाई कैसे करना है, तो इसके लिए होम बटन में जैसे ही हम जाएंगे उसमें नीचे कैंडिडेट एक्टिविटीज लिखा है, नीट यूजी 23 registration लिखा है, इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद में सबसे पहले न्यू registration करना है और उसके बाद में एप्लीकेशन नंबर, पासवर्ड डाल करके साइन इन करना है। तो इसका प्रोसेस मैं आपको स्टेप बाय स्टेप समझा दूंगा। अभी नेक्स्ट वीडियो में कुछ ही समय में नेक्स्ट वीडियो आने वाला है, उसमें कौन से कॉलम में आपको क्या फिल करना है उसके बारे में हर एक स्टेप्स के बारे में समझा दूंगा। आपको बिल्कुल मिस्टेक्स नहीं करनी है, आराम से फॉर्म फिल करना है। तो मिलेंगे नई अपडेट्स के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।